Hello guys, welcome back to html tutorials. आज के इस ट्यूटोरियल में हम देखेंगे what are the versions of HTML language. So let's start it. HTML language का अगर हम बात करें तो जो सबसे पहले जो वर्जन इंट्रोड्यूस हुआ था it was simple HTML and it was launched in 1991। उसके बाद उसमें कुछ अमेंडमेंट्स की, उसमें कुछ चेंजेस हुई। उसके बाद html का जो नया वर्जन था वो 2.0 था और it was introduced in 1995। उसके बाद html का मज़ीद एक नया वर्जन आया जिसका नाम html 3.2 था और ये 1997 में जो है इसको इंट्रोड्यूस किया गया। उसके बाद html 4.01 जो कि 1999 में उसको इंट्रोड्यूस कराया गया। उसके बाद XHTML जो कि 2000 में आया और जो इस वक्त जो कि करंटली यूज़ किया जा रहा है and it is HTML5 जो कि 2014 में इसको मज़ीद अपडेट किया गया। तो अगर हम बात करें अपने इस Tutorials की, इस ट्यूटोरियल सीरीज़ में हम जो है वो html 4.01 और html5 के दरमियान ही रहेंगे। इस ट्यूटोरियल में जो है हम ज़्यादा फोकस html5 पे करेंगे क्योंकि जितने भी ब्राउज़र्स हैं मोस्ट अपडेटेड और जो न्यू ब्राउज़र्स आ रहे हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ html5 को ही सपोर्ट करते हैं। अगर हम प्रीवियस में जाएं तो वो जो हैं उसकी जितने भी टैग्स हैं, जितनी भी फीचर्स हैं, वो जितने भी ब्राउज़र्स हैं वो उसको अब सपोर्ट नहीं कर रहे। तो इसलिए अगर हम पीछे जाते हैं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। इसलिए हम मोस्ट एडवांस्ड और जो अप टू डेट जितने भी फीचर्स हैं html5 में तो हम उसको ही देखेंगे क्योंकि कल को अगर मज़ीद इसके वर्जन्स अगर अपडेट होते हैं तो हम जो है उस पर भी ईज़िली स्विच कर सकेंगे क्योंकि हम इस वक्त जो है लेटेस्ट वर्जन जो है वो हम उसमें वर्क करेंगे। तो ये चंद एक वर्जन्स हैं html language के, तो इस पे जो है हम मज़ीद आने वाली Videos में देखेंगे। html5 को हम मज़ीद देखेंगे कि उसके फ़ीचर्स क्या हैं और उसमें हमें कौन-कौन सी फिजिबिलिटीज़ जो हैं वो प्रोवाइड की गई हैं as compare to previous versions of HTML language. So that was in this video. Thanks for watching.